हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 का historiography इतिहास लेखन का इंपॉर्टेंट टॉपिक की सीरीज़ के अंदर में हम टॉपिक नंबर 4 पढ़ने जा रहे हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है भारतीय इतिहास लेखन में रानकेवादी परंपरा। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको टॉपिक समझ में आए। अगर कहीं कोई डाउट रहता है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। एक रिक्वेस्ट और रहेगा साथ साथ में, वीडियो लेक्चर बेस होने वाली है तो ध्यान से सुनिएगा। अगर कोई कहीं डाउट रहता है तो उसे नोट डाउन करने के लिए अपनी नोटबुक साथ में लेकर बैठिएगा। दोस्तों, वापस आते हैं अपने टॉपिक पे, भारतीय इतिहास लेखन में रानकेवादी परंपरा। इतिहास लेखन होता क्या है? तो कोई भी घटना का क्रमबद्ध तरीके से जो भी प्रमाण है, जो भी साक्ष्य हैं, उसकी जांच पड़ताल करके जब हम उसे बयान करते हैं, उसको साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं, तो उसको हम इतिहास लेखन कहते हैं और प्रस्तुत करने वाले को हम इतिहासकार कहते हैं। ठीक है, तो इतिहासकार अब जो भी है उस सबका अपना अपना कोई ना कोई सोच होता है, किसी ना किसी चीज़ को समर्थन करता है, कोई ना कोई विचारधारा का वो पक्ष में होता है, किसी ना किसी विचारधारा का पक्षधर होता है। तो जिस विचारधारा को पक्षधर है उसको हम उसी नाम से जानते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है। अगर मान लो कोई इतिहासकार है, ठीक है, उसने, आ, उसने मार्क्सवादी विचारधारा को समर्थन किया तो हम क्या कहते हैं, मार्क्सवादी इतिहासकार के द्वारा ये बोला गया। उसने उपनिवेशवादी विचारधारा का समर्थन किया तो हम कहते हैं भारतीय इतिहास लेखन में उपनिवेशवादी विचारकों को समझाइए। तो उपनिवेशवादी क्या हुआ, जो भारत के इतिहास लिख रहे हैं पर वो उपनिवेशवादी विचारधारा को समर्थन करके लिख रहे हैं, तो वो वहां पे आ जा गया। ठीक है, समझ में आता है। उसी तरह से एक आगे स्टेप बढ़ते हुए यहाँ पे हम रानकेवादी परंपरा या फिर अनुभववादी परंपरा के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, समझ में आता है। तो ये है टॉपिक आज का हमारा। टॉपिक इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं दोस्तों कि क्वेश्चन किस तरह से अगर एग्जाम में बनता है क्वेश्चन, तो किस तरह से क्वेश्चन बनेगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन तो एक ये बन जाता है कि भारतीय इतिहास लेखन में रानकेवादी परंपरा को समझाइए। ठीक है, एक क्वेश्चन ये बन गया। दूसरा क्वेश्चन ये बन जाता है कि भारतीय इतिहास लेखन में जो रानकेवादी परंपरा थी उसकी आलोचनात्मक टिप्पणी कीजिए भाई, पूरा एकदम बताइए सही से, तो ये भी एक बन जाता है। तो मतलब दोनों सेम है। और एक यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन बन जाता है कि अनुभववादी इतिहास लेखन क्या है। अनुभववादी, अनुभववादी, अनुभववादी इतिहास लेखन क्या है, ये एक क्वेश्चन बन के आ जाता है। अनुभववादी मतलब क्या होता है कि एक्सपीरियंस के बेस पे जो इतिहास लिखा जाता है वो किस तरह का है। हड़प्पा सभ्यता, भाई दूर से बैठा हूँ मैं, दिल्ली में हूँ, हड़प्पा कहाँ, पाकिस्तान, गुजरात ये सब में है। अब मैं गया नहीं, मैं कैसे मान लूँ उसको, तो वहाँ पे गए, उसको देखे, एक्सपीरियंस किए, ठीक है, तब उसके बेसिस पे लिखा, तो वो अनुभववादी सिद्धांत कहलाता है। तो अगर यहाँ पे क्वेश्चन ये बन के आ जाए कि भारतीय इतिहास लेखन में अनुभववादी सिद्धांत को बताइए या अनुभववादी परंपरा को बताइए, तो भी आप इसी वीडियो का आंसर डालोगे। ठीक है, या फिर क्वेश्चन आपका जो रानके थे, ठीक है, रानके थे, इनके पूरे नाम के ऊपर में बन के आए तो भी आप यही डालोगे। पूरा नाम क्या था इनका, तो लियोपोल्ड, ठीक है, इनका नाम था Leopold von Ranke.
ठीक है, तो इनका ये पूरा नाम था Leopold von Ranke. यहाँ पे कई जगह नाम को लेकर अलग-अलग मतभेद है, ठीक है। मतभेद कहने का मतलब क्या है, जब मैंने गूगल किया तो गूगल पे कई जगह पे कुछ और आ रहा था, कई जगह पे कुछ और आ रहा था, ठीक है। तो थोड़ा सा आप नाम को एक बार अपनी बुक में चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है। क्वेश्चन इसलिए मैंने आपको बताया क्योंकि कई बार मान लो मैंने आपको रानकेवादी परंपरा करके पढ़ाया पूरा, और आप जब एग्जाम के लिए जाते हो तो वहाँ पे आ गया लियोपोल्ड, लियोपोल्ड का क्या विचार है वो बताइए। अब फिर वहाँ पे कंफ्यूजन होगा। अब यहाँ पे देखो एक चीज़ और है, रानकेवादी परंपरा के अंदर में हम अनुभववादी विचारात्मक को समझते हैं, अनुभव को समझते हैं, एक्सपीरियंस को समझते हैं कि किस तरह से उन्होंने एक्सपीरियंस के बेसिस पे इतिहास लिखा। वहीं पर इनके टक्कर देने के लिए, मतलब मान लो इनके अपोनेंट के तौर पे एक इतिहासकार और आते हैं जिनका नाम है प्रत्यक्षवादी इतिहासकार, ठीक है। मतलब एक तो अनुभववादी इतिहासकार हो गए, दूसरा हो गया प्रत्यक्षवादी इतिहासकार, जो हम आगे किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो मानते हैं कि अगर हम प्रत्यक्ष रूप से किसी को देख रहे हैं, ठीक है, प्रत्यक्ष रूप से हम उसको बिलीव कर रहे हैं, देख रहे हैं, सामने से है, तब उसके बेसिस पे लिखा गया, प्रत्यक्ष रूप से लिखा गया, उसको हम प्रत्यक्षवादी इतिहासकार के तौर पे जाने गए, ठीक है। टॉपिक की शुरुआत करते हैं और समझते हैं हमारा टॉपिक आज का क्या है। दोस्तों, Leopold von Ranke का जो आप अगर टाइम पीरियड देखोगे कि उनका जन्म कब हुआ, ठीक है, तो 1795 के अंदर में लियोपोल्ड रानके का जन्म होता है, ठीक है, सेवन, 1795 में, और वो 1886 तक रहते हैं। वह 19वीं शताब्दी के जर्मनी इतिहासकार के तौर पे जाने गए, जर्मनी से बिलोंग करते थे और बड़े इतिहासकार के नाम हुआ उनका। और वो अनुभवात्मक, जो अनुभववादी विचारधारा था, ठीक है, अनुभव, उसके मतलब मेन प्रमुख स्तंभ के तौर पे देखे गए, जनक के तौर पे जाने गए, अनुभवात्मक के जनक के तौर पे जाने गए इतिहास लेखन के अंदर में। उनके द्वारा सर्वप्रथम इतिहास लेखन की नई परंपरा की शुरुआत की गई। इस तरह की जो परंपरा थी सबसे पहली बार उनके द्वारा स्टार्ट हुई, ठीक है। रानके द्वारा कई सारी कृतियां लिखी गई, कई सारी किताबें लिखी गई, जिसके अंदर में अगर मैं कुछ किताबों, प्रमुख किताबों का नाम लूं तो सबसे पहले आता है the Ottoman and Spanish Empire, ठीक है, द पॉप्स एंड रोम, ठीक है, द पॉप्स ऑफ रोम ऐसा करके, ठीक है, their church and state, history of reformation in Germany. इस तरह से कई सारी बुक्स उनके द्वारा लिखी गई, जो कुछ मैंने आपके सामने रखी हैं जो इंपॉर्टेंट बुक थी। रानके की मान्यता थी कि इतिहासकारों को अतीत का अध्ययन करते समय वर्तमान केंद्रित सरकारों से बचना चाहिए। रानके ने यह सुझाव दिया, जो भी अगर इतिहासकार है, ठीक है, किसी भी विचारधारा से बिलोंग करता है, अगर वो हिस्ट्री को स्टडी कर रहा है, ठीक है, तो उसको हिस्ट्री को स्टडी करते समय जो वर्तमान केंद्रित सरकार है, जो उस समय की कंट्रोल को कंट्रोलिंग गवर्नमेंट है, रूलिंग गवर्नमेंट है, उससे हमें बचना चाहिए। क्योंकि कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट या फिर जो भी चीज़ें हैं वो प्रभावित करती हैं विचारधारा से। और वर्तमान कहने का मतलब क्या, आज यहाँ पे गवर्नमेंट का मतलब, सरकारों का मतलब ये नहीं है कि गवर्नमेंट जैसे आज मोदी सरकार या बीजेपी गवर्नमेंट है उससे उसकी बात नहीं कर रहा है ये, यहाँ पे ये बात कर रहा है कि उस समय का करंट सिचुएशन क्या है, उससे हमें बचना चाहिए। सपोज करो आज हमारे भारत के अंदर में हम फाइव जी हम फाइव जी के लिए और बढ़ रहे हैं, ठीक है। आज आपके पास लैपटॉप है, टैबलेट है, ये चीज़ है, पर अगर आज से आप तेरहवीं शताब्दी का मान लो आप इतिहास लिखोगे तो आपको उस समय के हिसाब से सोचकर लिखना पड़ेगा, ठीक है। उस समय के हिसाब से क्या क्या चीज़ें उपलब्ध थी उस समय, क्या उनके पास सोर्स था, ठीक है, किस तरह से उनका रहन सहन था, उन चीज़ों को आपको स्टडी करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा और उसके हिसाब से ही आपको वहाँ पे बताना पड़ेगा, तब वो चीज़ें बनेंगी, फिक्स होगा, ठीक है। और आज के इंडस्ट्री के हिसाब से बता दोगे तो फिर तो गलत हो जाएगा ना। गूगल बाबा थे नहीं उस समय, आप बोलोगे कि गूगल पे सर्च कर लो बच्चों, ठीक है, तो फिर तो गलत हो जाएगा। मतलब एक फॉर एग्जाम्पल मैं समझा रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे रानके के क्या मान्यता था कि इतिहासकारों को अतीत का अध्ययन करते समय वर्तमान केंद्रित सरकारों से बचकर रहना चाहिए, उन्होंने ये माना। साथ साथ में वो कहते हैं कि यह समझने की कोशिश करनी चाहिए कि जिस काल का अध्ययन कर रहा है उस काल के लोगों के लिए कौन कौन से मुद्दे महत्वपूर्ण हैं। आज के हिसाब से हमें, हमारे लिए फाइव जी बहुत इंपॉर्टेंट है, आज के हिसाब से हमारे लिए केजरीवाल मोदी जी बहुत इंपॉर्टेंट है, बट उस समय ऐसा तो नहीं था ना। उस समय तो जो उनके राजा महाराजा होंगे या फिर जो उस समय के वहाँ पे जो मुद्दे होंगे, सूखा पड़ रहा है, बाढ़ आ रहा है, ठीक है, ये वो इंपॉर्टेंट होंगे उनके लिए उस समय के हिसाब से, ठीक है। तो वो सोचकर हमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर रानके कहते हैं, ठीक है, कि अनुभव करो अपने चीज़ों को जो पीछे थी, जिस चीज़ के बारे में लिख रहे हो पहले उस चीज़ के अंदर में ढलो, अनुभव करो, उसके बाद आप एक्सप्लेन करो। यही अनुभवात्मक इतिहास लेखन कहलाता है या अनुभवात्मक परंपरा कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। रानके एक अनुभववादी तथा उनकी मान्यता थी कि केवल केंद्रित अनुभवों के माध्यम से ही ज्ञान की प्राप्ति होती है, ठीक है। मतलब रानके को तो एक अनुभववादी परंपरा के तौर पे जाना है, यही जनक के तौर पे जानते ही हैं। साथ साथ में वो ये भी मानते थे कि अगर आप केंद्रित अनुभव करते हो, मतलब एक जगह फोकस करके, एक जगह पे चीज़ों को एकत्रित करके आप उस जगह को ढालते हो, ठीक है, उस जगह में अपने आप को ढालते हो, उस हिसाब से देखते हो, उस हिसाब से सोचते हो, तभी आपको ज्ञान की प्राप्ति होती है, तभी आप उस चीज़ों को समझ सकते हो। अगर आप हड़प्पा गए, हड़प्पा जाने के बाद क्या, हड़प्पा के अंदर में आज हम पढ़ते हैं कि नगरीय सभ्यता उनकी ऐसी थी, ठीक है, वो इस प्रकार से रहते थे, उनका स्नानागार इस प्रकार के था। तो क्या हमें हड़प्पा वाला आके बताया कि भैया ऐसा ऐसा था, ऐसा ऐसा मैं रहता था, यहाँ पे मैं नहाता था, यहाँ पे मैं करता था, ऐसा नहीं बताया ना उसने। हमने क्या किया, जब हमने उन जगह को एक्सप्लोर किया, ठीक है, तो उसके हिसाब से हमने देखा कि क्या चीज़ें हैं, ठीक है, किस तरह से चीज़ें हैं, ठीक है, और उसके हिसाब से हमने अनुभव किया कि अगर ये वाला चीज़ ऐसा है तो इसका उपयोग इस तरह से किया जाता होगा, क्योंकि वो हमें बताने तो आया नहीं और हमारे पास कोई लिखित प्रमाण मिला नहीं, ठीक है, तो हमने उसके हिसाब से अनुभव किया, तो अनुभवात्मक तौर पे हमने उसको बयां किया कि वो इस तरह से उसका यूज़ करते होंगे। अब हम कह रहे हैं कि वो स्नानागार है, ठीक है, देखने में तो स्नानागार ही लग रहा है, हमने बता दिया, पढ़ लिया, स्नानागार है कि भाई वो एक तरह का स्विमिंग पूल, क्या पता वो उसका यूज़ कुछ और करते हो, ठीक है, उनके हिसाब से वहाँ पे कुछ और होता हो, ठीक है, तो ये चीज़ भी यहाँ पे मैटर करता है, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों।
साथ साथ में रानके कहते हैं कि उन स्रोतों के माध्यम से अतीत का ज्ञान हासिल किया जा सकता है जो उस काल के विशेष लोगों के अनुभवों को वस्तुगत रूप से मूर्तिमान करता है। अगर मान लो आप इतिहास पढ़ रहे हो, हिस्ट्री पढ़ रहे हो, तो हमें मेनली जिस काल टाइम पीरियड की आप बात कर रहे हो तो उस टाइम पीरियड के हिसाब से जो वस्तुगत रूप से जो आपके स्रोत हैं उन्हीं के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए जो उस समय पीरियड की जानकारी दे। ठीक है, अगर मान लो हम हड़प्पा सभ्यता की बात कर रहे हैं कि भैया हड़प्पा सभ्यता के बारे में बात कर रहे हैं या मौर्य सभ्यता के बारे में बात कर रहे हैं, तो जो भी उस टाइम पीरियड की चीज़ें हैं हम उन चीज़ों को इकट्ठा करेंगे। जैसे मौर्य साम्राज्य के बारे में जब मैंने आपको पढ़ाया होगा पीछे, ठीक है, तो मैंने आपको बताया कि जो कौन कौन से स्रोत है मौर्य साम्राज्य के। तो एक तो हो गए भाई आपका पुरातात्विक स्रोत, जिसके अंदर में जो भी इमारतें इमारतें मिली, मृत भांड मिले, ये सारे आ गए पुरातात्विक स्रोत के अंदर में। और साहित्यिक स्रोत के अंदर में जो भी ग्रंथ लिखे गए, तो ग्रंथ कब कब लिखे गए भाई, आज भी लिख रहे हैं, कल भी लिख रहे हैं, कौन से ग्रंथ को मानूं मैं? तो मौर्य साम्राज्य के टाइम पीरियड के अंदर में, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर में जो ग्रंथ लिखे गए ना, हम उसको वहां पे काउंट करते हैं। तो कौन कौन से ग्रंथ लिखे गए? तो जैन धर्म के द्वारा ग्रंथ लिखे गए, ठीक है, बौद्ध धर्म के द्वारा ग्रंथ लिखे गए, ठीक है, इसी तरह से और भी जो अशोक थे उनके द्वारा ग्रंथ लिखे गए। तो इन सभी ग्रंथों को हमने उठाया भाई, उसके हिसाब से स्टडी किया, अच्छा ये था, हमने तब हमें पता चला मौर्य साम्राज्य के बारे में अच्छी जानकारी मिली, समझ में आता है। तो यहाँ पर रानके कहते हैं कि भैया अगर आप हिस्ट्री लिख रहे हो तो हमें किन स्रोतों के माध्यम लेना चाहिए, तो अगर आप जिस पीरियड टाइम पीरियड की बात कर रहे हो उस टाइम पीरियड से रिलेटेड जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं उनके बारे में हमें बात करनी चाहिए, उसके हिसाब से हमें लिखना चाहिए। ठीक है, समझ में आता है। इतिहासकार को अपनी कल्पनाशीलता अथवा अंतःप्रज्ञा का सहारा नहीं लेना चाहिए। अब अनुभववादी क्या होता है, एक तरह से अनुभव करके, एक्सपीरियंस करके हम बता रहे हैं, पर इसमें कई बार क्या होता है कि वो कल्पना करने लगते हैं, भैया कल्पना कर रहे हैं कि ऐसा हुआ होगा, ठीक है, कल्पना करके बता देते हैं। पर यहाँ पे क्या होता है कि इतिहासकार जो रानके हैं वो कहते हैं कि भैया यहाँ पे कल्पनाशीलता के आधार पर नहीं बताना चाहिए, ये गलत हो जाता है, ठीक है, इसमें आप सही एक्यूरेट नहीं बता सकते, गलत है, नहीं हमें सहारा लेना चाहिए कल्पना करने का। उनका मानना है कि सभी स्रोत समान महत्व नहीं होते। अगर मान लो, ये रानके ने ये भी बोला कि अगर आप 10 स्रोत इकट्ठा किए, अब हमने ही मौर्य साम्राज्य के जानकारी के लिए 15-20 बुक इकट्ठा कर ली, तो कुछ बुक जैसे मान लो जैन धर्म के अंदर में या बौद्ध धर्म के अंदर में बहुत सारी बुक्स मिली, सूत्र पिटक, त्रिपिटक, ऐसा करके बहुत सारी बुक मिली, तो कुछ बुक तो पूरी पूरी बौद्ध धर्म के बारे में डेडिकेटेड थी, कुछ उनके यात्री या फिर उनके भिक्षुओं द्वारा जो लिखा गया उसके अंदर में क्या था कि थोड़ी बहुत मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी थी, तब हमने उसको यूज में लिया, जो जानकारी वाली नहीं थी उसको हटा दिया, भैया तुम साइड हटो, इसको दो, तो इस तरह से हमने किया, ठीक है। तो यहाँ पे वही कहते हैं कि सारे जो भी स्रोत होते हैं ना, ये नहीं कि सारे स्रोत सेम ही है, सबकी वैल्यू सेम ही है, ठीक है, हर स्रोत का अलग अलग वैल्यू है, हर स्रोत का अलग अलग महत्व है, ये रानके का मानना था, ठीक है। अब देखो कुछ स्रोत, अगर मान लो आप 10 चीज़ें हैं तो 10 में से सबसे पहले देखते हैं कि इंपॉर्टेंट ये वाला है तो इसको हम सबसे पहले बताएंगे, दूसरा वाला ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ऐसा करके हम एक तरह से क्रमबद्ध तरीके से बांट देते हैं, उसके हिसाब से हम स्रोतों का महत्व रखते हैं, ठीक है, समझ में आता है।
वरीयता क्रम, ठीक है, उन्होंने उन स्रोतों में रखा जिनकी धारणा विशेष समय से मौजूद रहे। वरीयता क्रम क्या होता है कि अगर मान लो, जो भी मैंने बोला ना कि हम बांट देते हैं दस स्रोतों को, आपके पास टोटल दस बुक्स आई मौर्य साम्राज्य के रिलेटेड, ठीक है, तो आपने क्या किया, सबसे पहले आपने कौन सी बुक उठाओगे, तो मेगस्थनीज की बुक उठा ली है, आर्यभट्ट की जो अर्थशास्त्री वो उठा लिया मैंने, उसके बाद हमने देखा जैन धर्म, बौद्ध धर्म, ऐसे करके हमने बुक उठाया। तो हमने सबसे पहले वो बुक्स उठाई जो मौर्य साम्राज्य के लिए स्पेशली डेडिकेटेड थी और इनको उस सीरीज में लगाया जो क्रमबद्ध तरीके से था। तो अब दो बुक जो स्टार्टिंग की थी, मेगस्थनीज की हो गई और आर्यभट्ट की हो गई, अर्थशास्त्र और इंडिका, इन दोनों बुकों तो बुकों के अंदर में तो डायरेक्टली मौर्य साम्राज्य के बारे में लिखा ही गया स्पेशली, तो आपको कोई ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, पूरा मौर्य साम्राज्य ही है। पर बाकी बुक के अंदर में गया आपको छांटना पड़ेगा कि यार इसमें ये वाला लाइन मौर्य साम्राज्य का है, ये वाला कहीं और का है, इसके अंदर में ये वाला लाइन, ठीक है। तो उसको हमने क्रमबद्ध तरीके से लगा दिया। अगर हमने पहले इसको पढ़ लेते फिर टाइम वेस्ट, इसको पढ़ते टाइम वेस्ट, इसको पढ़ते टाइम वेस्ट, जब तक हम इस पर नहीं पहुंचते कोई फायदा नहीं होता। तो इस तरीके से क्रमबद्ध तरीके से स्रोतों का निर्माण होना चाहिए, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। तो इस तरीके से रानकेवादी परंपरा के अंदर में हम बोलते हैं। रानकेवादी परंपरा के अंदर में हम कहते हैं कि रानके द्वारा संदर्भों को महत्व देने पर बल दिया गया। जो भी संदर्भ होते हैं, कोई भी आप लिख रहे हो, कुछ भी बता रहे हो, तो उन संदर्भों के ऊपर में इंपॉर्टेंस की बात करी जाती है कि संदर्भों को हमें इंपॉर्टेंस देना चाहिए। जहां से उन्हें लिया गया है उसका विवरण दिया जाना चाहिए। अगर मान लो कोई टॉपिक आपने कहीं से उठाया, ठीक है, मौर्य साम्राज्य के अंदर में ही हम बता रहे हैं कि उनकी सेना इस प्रकार की थी, तो सेना के बारे में आपने उठाया कहाँ से, ठीक है, तो उसके बारे में भी जानकारी उसके अंदर में प्रोवाइड किया जाना चाहिए और दिया भी जाता है। जैसे कहा जाता है ना कि इस टॉपिक को हमने इंडिका पुस्तक से लिया गया, इंडिका पुस्तक में ये चीज़ें दी गई हैं, ठीक है, अर्थशास्त्र पुस्तक में ये चीज़ें बताई गई हैं, तो वो क्या है, एक तरह से स्रोतों का नाम बताना, ठीक है, कि उन्हें कहाँ से लिया गया उसका विवरण देना, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसका फ़ायदा क्या है, रानके कहते हैं कि इतिहासकार द्वारा प्रस्तुत प्रमाणों को दोहरी जांच का अवसर मिल जाता है। अगर हमें पता हो कि ये टॉपिक यहाँ से उठाया गया तो हम उसको दोबारा से एनालाइज कर सकते हैं, दोबारा से रीचेक कर सकते हैं कि कहीं गलत तो नहीं हो गया, ठीक है, और इससे प्रमुख संशोधन करने में भी सहायता मिलती है। अगर मान लो कभी आगे चल के हमें संशोधन करना है, उसमें इंप्लीमेंट करना है, तो भी हम उसकी हेल्प से इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ये भी एक बेनिफिट रहता है, ठीक है। आगे चल के कहते हैं रानके कि इतिहासकार का काम पहले तथ्यों को प्रस्तुत करना है, फिर उनकी व्याख्या करना है। कई बार करते हैं इतिहासकार पहले व्याख्या करते बाद में प्रस्तुत कर रहे हैं, तो पहले भाई तथ्य को प्रस्तुत करो, सबको सीरियल वाइज तरीके से रखो, जो उसके क्रमबद्ध तरीके हैं, जो पूरा प्रोसेस है उसके हिसाब से फॉलो करो, उसको रखो, फिर आप व्याख्या करो, ठीक है। ये रानके का मानना था। 1848 में जर्मन भाषी विश्वविद्यालयों के अंदर में इतिहास लेखन के लिए रानके की जो पद्धति थी उसको अपनाया जाने लगा, ठीक है, 1848 में, ठीक है। और कई जगह पे इनके पाठ्यक्रम के तौर पर इनको स्वीकार किया गया, पढ़ाया जाने लगा। और 1870 के करीब में अन्य देशों में भी स्वीकार किया गया, रानके की अनुभववादी जो विचारधारा था उसको एक्सेप्ट किया गया।
जिसके अंदर में यूरोप, अमेरिका, जापान प्रमुख देशों के तौर पे जाने जाते हैं, ठीक है। और रानकेवादी परंपरा की शुरुआत हो जाती है और कई जगह पे इनकी किताबों को पढ़ाया जाने लगा, ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आता है। तो ये पूरा वीडियो था रानकेवादी परंपरा के ऊपर में। अगर कहीं कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो यहीं तक है, तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आपको वीडियो समझ में आ रहा है तो प्लीज़ यार कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, ठीक है। इस तरह की और भी वीडियोज़ आपको मिलेंगी, ठीक है, जिससे आपका डाउट क्लियर होगा। तो कहीं पे भी कोई डाउट रहता है तो बेझिझक होकर कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.